तो दोस्तों कैसे आप सभी लोग उम्मीद करता अच्छे होंगे तो इस तरह का मेन्यू का उप्शन आपने आज कल चाहे बड़ी रेस्टूरेंट हों चाहे कैफे हों चाहे बहुत चोटी रोड़ साइट कैफे हो वहापे भी देखा हुगा क्यूर मेन्यू का उप्शन स्कूल गॉलज बजक तो शुरू करें चले शूरू करते हैं तो इसके लिए में जिसक्रिप्ट चाहिए उसका नाम है हमारा 6S QR मेन्यू लिंक आज यू नो हमें डिस्क्रिप्शन मिल जागा को इस तरह का आपको इंटरफेस मेलेगा जिसमें आप डिफरेंट डिफरेंट वे ब्लोड़ करने वाले बना लिए तक हम एक डाडा भेस घंद है तो हम अधिक कर देता है फिया by यह अधियर अप्लोड हो चूदए है देन न अब हम क्या करें गेका प्लिच करेंगे हुआ उधांड देते हैं जो हमयरा रिद्धेस्ट्स ने तो दुम इसे डालींगे तो दिखें 할kema दॉपिं किया हुआन्फ हुसे डालेंगे अव टियोगे और नेम्स पर क्लिक करके वहारे इस कैफ्ल क्लिau inflam um simple as that ठीक है तेन अपनी website उपन करेंगे कुछ इस तरह कामरे इंटरफेस दिखेगा ठीक है यहाँ पर हमेरे पाइस दिखाए कि किस तरह का जब भी कोई user अपना उपन करेगा उसे किस तरह का दिखेगा कि उसकी cover photo हो जाएगी restaurant की image हो जाएगी यहाँ पर multiple menu हो जाएगे ठीक ह तो इससे वो description डाल सकता है price डाल सकता है analytics चेक कर सकता है कितने लोग उसकी website पर आए कहां से आए कैसे आए ठीक है अगर variant बनाना चाहता है तो variant के option भी दे सकते है free sample जो free प्लान होगा उसमें one store मिलेगा पांच menu मिलेंगे दस category 10 item ठीक है तो इस तरह का ordering system उसमें नहीं होगा ठीक है तो हमें set up करते हैं चलिए तो first automatically just login है कि हमने क्लिक कर रखा था ठीक है तो यहाँ पर अलड़ी एक हमारे पर setup is website है जो दिखिए कुछ इस तरह का देख र जाना है hot copy पर यहाँ पर और अपिशन नहीं है ठीक है क्यों क्योंकि यह free वाला option है तो पहले हम चलते हैं पहले हम बात करते हैं dashboard की ठीक है पहले में पर हमेरे पी यूजरें और अब करना है जो आप कर देखा रहा है तो आप काी डिकि है टार्यच्री में चमकश कर सकते हैं last activities कि कर रोग In कि यहां बना है को है जैन्त को सेटिंग ऑमårtते हैं था update कर देते हैं even इसमें इसमें आपको AI integration का option में मिलता है तो AI integration से जैसे suppose आपको किसी particular item का menu description लिखवा रहा है तो आपको chat GVTP पे जाके नहीं डालना पड़ेगा आप चाहरे तो यहीं से लिखवा सकते हैं तो यहां पे आपको लास्ट में जाने का option में लेगा ठीक है तो उसके लिए आपको यहां पे लास्ट में जाके आपको API की यहां पर API की देनी पड़ेगी जिसके through आप चाहे तो description लिखवा सकते हैं या page को translate करवा सकते हैं तो इस case में हम से skip करेंगे देन वारे पास यूजर का option आ जाएगा यूजर को रिजिशन एलाओ करना या नि करना है अफको अभी करना है तब ही तो यहां हो गया अब किसी user ने थी दिन से restaurant का नाम अब किसी का one two नाम नहीं हो सकता restaurant का तो मिर्वाप सेवन डिजिट का नाम सेवन करेक्टर का नाम उसका होना चाहिए यहां पर ऑप्शन आ जाएगा इस तरह से ठीक है देन हमारे पास payment का option आ जाएगा तो हमें अगर currency करेंट करना है तो हम अपनी currency करेंट कर सकते ह सब्सक्राइब करना है तो हमें रूपीज का सिंबल चाहिए तो मैं रूपीज का सिंबल को कॉपी कर लिया और यहां पर हमने डाल दिया default payment प्रोसेस तो हमने यहां पर रिजर पे हो सकता है हमारा हम अभी offline payment के साथ जा रहे हैं सेट अप निकर रहे हैं तो यह सेट अप कर देंगे और लास्ट में जाके हम सेव कर देंगे ठीक है यहां पर आजाएंगी बिजिस रिटेल क्योंकि कोई भी आपको पेमेंट करेंगा तो वह इसकी इन्वाइश अन्नेट करेंगा तो जो भी आपका प्रेजिस्टर डेडरेस है वह सब यहां पर मेंशन कर सकते हैं तो यहां पर क्लिक करना है आपका पेमेंट आपको काफी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं ठीक है आपको सोचल लॉग इसके पर वीडियो बनाया हुआ है कि फेस्बुक के कैसे आप बना लेंगे तो अग यूजर को अकाउंट सेट अप कर लेगा तो इससे काफी सारे जिनके साथ आप कर सकते हैं यहां पर आपको थीम्स हो गया सम थेम्सियां क्लिए अधियोशन होगी यह बिसिक्ली इंफॉमेशन अब बाकिर से प्व में इसके व्युक्त कर लिए इसंब का सब्सक्राइब करके तो यहां पे यहां पर मैंडिल लिमिन आगई स्टोल में वेडि़ कर सकते हैं कितने मैंनि कि ते कैटेगरी कि अब करने चाहें तो यहां पर आप सब आप हुआ पर दे सकते हैं अपने ordering system हमने इसमें अनेबल कर दिया तो सामने वाले के पास order भी जाएगा अब आपने अनलेटिक का option दिया qr builder ठीक है remove branding ठीक है ठीक है यह हमने सब्सक्राइब options हमने यहाँ पर दे दिये हैं यहाँ ठीक है जो भी stores होंगे वो आपको यहाँ पर दिख जाएंगे जैसे भी हमारे पास एक इस store था vintage और machine ठीक है तो हम यहाँ पर अपने एक नए एक restaurant सेट अप करेंगे तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे हम लोग मेन वेबसाइट पर जाएंगे पहले हम लोग आउट कर लेते हैं तो मेन वेबसाइट पर आ गए हम साइन अप पर गया है साइन अप पर जाने के बाद हमने एक demo account setup किया confirmation दी यह कुछ हमारा इस तर एक account आ गया हमने create store पर गया तो store का नाम हमें कुछ देना है तो हमने park and puff नाम से अपना एक restaurant बनाया ठीक है हम नाम ने same ही हमने नाम दे दिया URL भी same होगे description आपने दे दिया best cafe in town in city ठीक हम लगते नहीं है ठीक है जो भी आपको location डालनी है आपनो location डाल सकते है currency डाली time zone select किया आपने create पर click किया अब आ गए हैं पर menu ठीक है तो अब आप यह पर कॉल साब main menu बनाना चाहते हैं । जो भी आप menu बना बनाा चाहते है बार menu बनाना चाहते है तो व बना सकते है e UAE menu बनाना सकते है breakfast menu लँच menu जो भी आपको menu बनाना था हम यह पर main menu मना देते हैं । ठीक है- मेंनHello हो गया से निए से बाष पाष प्रीज मों पॉट्स करने हैं तो हम ने सुटरेशंक्स पाष फोटो जहां पे डाउन्लोड कर रखिए तो हमने बना दिया आप यूजर हो गया है आप उसके अंदर भी कैटिगरी बना सकते हैं टो हम लोग यहां पर केटिगरी बना देते हैं एक काट कर देव और ढदें हमें इमेड अपनालाव कितने की है हमारी स्पिशलिटी 120 उपे हैं क्लिसा कर दिए लिए कि इसी तर से आप क्रेस्वड़ आईट कर सकते हैं गया führen कर सकते हैं तो अब स्ब्सक्सित्रा आइटम को स्चान अभां कि मोझा शर्थ में कुछ चाहिए करना तो में अब इकलिए चोड़ूँ गा तो फिर पर करते हैं तो कुछ इस तरह का अब राइटम दिखेगा ठीक है यहां पर किन पर फेगए ठीक है अब हम यहां पर पर के पर किन पर देख सकते हैं कि हमारे ओवर्विव कित्य लोग आए इंडिया से दो लोग आए कि है वाइस क्या था ब्राउजर क्या था लोकेशन क्या थी हमें से समथा चल गया एंट्रींस क्या तो उसके अकॉर्डिंग अपने अपनी जोभी ओम हमयों कीम पर डाई का करेंगे इंस्तर शार तो अब आपन सब ओन में सब्सक्राइद मैं जोलाग है तो आहां तो हम्याप यहाँ पर जाएंगे हम लोग एडमिन डैश्बोर्ड में जाएंगे प्लाइंस पर जाएंगे सिल्व प्लाइंस में कोई भी नहीं है यूजर पर जाएंगे यह हमारा यूजर है इसमें हम एडिट पर क्लिक करते हैं अब प्लान एक्टिवेट कर दिया तो अब हमारे पास multiple options वानेवल हो जाएंगे जैसे कि जब हमें आपके क्लिक करते हैं तो यहां पे हम special type करते हैं तो कोई option नहीं है या हम QR code कैसे जनरेट करें तो जब यहां पे हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास QR code का option हो जाएगा ठीक है यह option तब आएगा जब आपके पास speed plan होगा ठीक है जो आपने plan मनाया था तो आपके पास QR code है आप इसे print कर सकते हैं और print करने के बाद अपने restaurant के पे लगा सकते कि order for menu ठीक है तो यह option हो गया यहां पर आपका यह option आ गया देन आपके पास view store का option है यहां पर order का option है अगर आपने अनेबल किया है तो आप जो भी orders आएंगे वह आपको order से यहां पर दिखने लगेंगे ठीक है ओर्डिंग सिस्टम पर जाते हैं हम अनेबल order कर देते हैं ठीक है ओके offline payment एक सेकंड लास्ट में हमने इसको ठीक है तो हमने अपने और यहां पर आपस option आगया अगर हमने अनेबल कर दिया कि हम प्राइम से minimum water value हमारे से अपने कुछ सैटनी करिया सब जीरो है ठीक है यहां पर बिजिस डेटेल सागर हमें इन्वाइस जनरेट करनी है तो हम बिल जनरेट कर सकते हैं जो भी हमें अपने नाम देना है ऐसे हमारे केस पर नाम होगा वो पर नंबर बगरा देना है तो हम वो नंबर बगरा यहां पर दे सकते हैं ठीक है तो हम यहां पर कुछ अप्डेट कर दिया आप अपना जो भी चाहें अपना फेस्बूक इंस्टाग्राम वो सब भी mention कर सकते हैं अब हम अपने जिब order पर जाते हैं तो यहां पर देखिए हमें पर उढसंट करना हेरे जो भी हम यहां पर देद दे अपना नाम नाम यहां पर लगाइं अब यहां पर बेक Innd में जाएंगे सब्सक्राइब हैं तो यहां और यहां पर build up मैं पर टिका इंगए दिखिए निवार सब्सक्राइब को हमारे पास राट राट इस तो इसक लिए अपको प्रीव प्लान ने पड़एगा मतब यूजर को प्रिम्म पालन ने टो इस तरह से आप पूरा सिस्टम वह अपर सेट अप